Hi friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Rutba Khan kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी और यूनिक सी रेसिपी, मटन ReshaKabab की रेसिपी। तो हमने लिया है यहाँ पर 500 ग्राम गोश्त और इसको एक कुकर में डाल लेंगे, अच्छे से वॉश कर लिया है। और इसमें डालेंगे हम चने की दाल 200 ग्राम, 200 ग्राम, और 4 है लौंग और 10 से 12 है काली मिर्च और दालचीनी के टुकड़े हैं 2, एक बड़ी इलायची, सॉरी 2 बड़ी इलायची और 2 तेज़पात, और लगभग 6 से 7 लेंगे हम साबुत लाल मिर्च। लहसुन की कलियां ले लेंगे 10, 3 हरी मिर्च, 1 प्याज रफली कटी हुई, सभी चीज़ें डाल देंगे इसमें। और 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 1 टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर। नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, जितना आप पसंद करते हो। नमक पानी डालेंगे हम इसमें लगभग 2 गिलास, मिक्स कर लेंगे। गोश्त हमें यहाँ बिना फैट का लेना है। तो अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर इसको एक सीटी हाई फ्लेम पर ले लेंगे। फिर फ्लेम को हम स्लो कर देंगे। स्लो फ्लेम पर लगभग 30 से 40 मिनट तक पकाएंगे, जब तक कि गोश्त गल ना जाए। तो जब तक कि गोश्त बन रहा है हम चटनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ ले लिया हमने आधा बंच धनिया का और 6 से 7 हरी मिर्च, 1 नींबू और 1 टीस्पून ज़ीरा और 1 टीस्पून पिसी हुई खटाई और 10 कलियाँ लहसुन की। तो इन सब की हम चटनी पीस लेंगे। तो हमने 40 मिनट तक कीमे को स्लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लिया है। तो अब खोल कर देख लेते हैं। और ये देखिए बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है, अच्छे से पक चुका है। तो बस इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब हम इसको पीस लेंगे बारीक। तो ये देखिए हमने कीमे को एकदम फाइन पीस लिया है। और अब हम इसमें डालने के लिए कुछ मसाले ले लेंगे, ग्रीन मसाले हमने ले लिया है एक बोल भरकर हरे धनिया, 4 हरी मिर्च और 1 प्याज। इसको हम बारीक पीस लेंगे। ये देखिए हमने सारे सभी मसाला बारीक पीस लिया है। और इसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर। हमें इसकी स्टफिंग करनी है kabab में।
और अब हम लेंगे एक अंडा, इसको हम तोड़ लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, लगभग दो से तीन पिंच, और इसको फेंट लेंगे। तो ये हमारी कोटिंग भी रेडी हो गई। अब हम एक पोर्शन लेंगे कबा कीमे का kabab बनाने के लिए। जितना बड़ा आप बनाना चाहें उतना ले सकते हैं। और इसको हम जैसे shami kabab बनाते हैं उसकी शेप देंगे और इसके अंदर ग्रीन मसाले की स्टफिंग करेंगे और इस तरह से इसे बंद कर दें। और इसको हम kabab का शेप दे देंगे। ये देखिए, तो इसी तरह हम सभी kabab तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ हमने सभी kabab बनाकर तैयार कर लिए हैं। और अब हम अंडे की कोटिंग इसमें कोट करेंगे अंडे में, अंडे का बैटर जो बनाया था। और हमने रख लिया है एक तवा, इस पर डाल लिया है हमने ऑयल तीन से चार चम्मच। और इस स्लो टू मीडियम गरम कर लें ऑयल को और इस पर रख देंगे हम सभी kabab कोट कर कर। एक साइड से सेकेंगे लगभग दो मिनट, दो मिनट दूसरी साइड से। तो सभी कबाबों को हम सेक लेते हैं। तो ये देखिए, kabab अच्छे से सेक चुके हैं। तो अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमने यहाँ सभी kabab सेक कर तैयार कर लिए हैं। तो ये देखिए, हमारे सभी मटन ReshaKabab बनकर तैयार हो चुके हैं। तो मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे और कितने टेस्टी लग रहे हैं ये kabab. तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही इजी तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर आपको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।